दोस्तों, आज मैं आपको शत्रुनाश हेतु एक मंत्र बताऊंगा और एक प्रयोग बताऊंगा। ये प्रयोग तीन दिनों का है और तीन दिनों में ही आपके शत्रु का नाश होना शुरू हो जाएगा और आप स्वयं देखेंगे कि कितना शक्तिशाली और कितना चमत्कारी ये मंत्र प्रयोग है। इस प्रयोग को, इस प्रयोग में मैं जो आपको मंत्र बताऊंगा वो स्वयं सिद्ध मंत्र है, उसको सिद्ध करने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप सीधा इस मंत्र का प्रयोग करेंगे। प्रयोग आपको कब करना है? ये प्रयोग आपको शनिवार के दिन शुरू करना है। शनिवार को, संडे को और मंडे को, तीन दिन आपको ये प्रयोग करना है। और ये प्रयोग आपको करना है रात्रि काल में। रात्रि काल में आठ बजे के बाद में आपको ये प्रयोग शुरू करना है। प्रयोग क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। आपको क्या करना है कि आप, आपको अच्छे से अपने हाथ पैर मुंह धो लेने हैं। उसके बाद में आपको क्या करना है कि आसन के ऊपर विराजमान हो जाना है। उसके बाद में आपको अपने सामने एक कोई भी प्लेट आपको ले लेनी है, जो स्टील की प्लेट होती है वो आपको ले लेनी है। उसमें आपको एक नींबू रखना है, नींबू रखना है और साथ में आपको एक चाकू रखना है अपने हाथ में। अब आपको क्या करना है कि जो मंत्र मैं आपको बताने वाला हूँ, इस मंत्र को 108 बार आपको जाप करना है। 108 बार मंत्र जाप करने के बाद में उस नींबू को अपने चाकू से आपको काट देना है, खड़ा खड़ा करके आपको नींबू को काट देना है। और उसके बाद में उस नींबू के अंदर आपको दो लौंग डालनी है। दो लौंग डालने के बाद में आप जब नींबू को काट दोगे तो वो दो टुकड़ों में बट जाएगा। फिर आपको नींबू के बीच में दो लौंग डाल करके उस नींबू को बंद कर देना है और फिर उसको ले जा कर के आपको चौराहे पर या फिर अपने घर के बाहर या फिर रास्ते में कहीं पर भी आपको फेंक देना है। अगर आपके आसपास में चौराहा है तो चौराहे पर फेंक देना, नहीं तो जब आप अपने घर से बाहर निकलोगे तो रास्ते में आपको कहीं पर भी गिरा देना है। गिराने के बाद में आपको उल्टा वापस अपने घर में आ जाना है। ये चीज़ आपको करनी है। उसके बाद में आप देखोगे कि आपके शत्रु का नाश होना शुरू हो जाएगा। तीन दिन आपको लगातार ये प्रयोग करना है। अब मैं आपको मंत्र बताता हूँ। मंत्र ये स्क्रीन पर भी आपको दिख जाएगा, तो वहाँ से आप मंत्र को पहले लिख लेना, फिर उसके बाद में मंत्र को याद कर लेना, फिर आपको ये प्रयोग करना है। मंत्र इस प्रकार है। ओम नमो कुणंत डफडल हुंग एकला मैं वीर हनुमंत का चेला, पकड़ पकड़ पछाड़ू मस्तक फोड़ू सवा मण की जंजीर जड़ाऊं। इसके बाद आपको शत्रु का नाम बोलना है। शत्रु का नाम बोलना है यहाँ, यानी कि जहाँ मैंने बोला यहाँ शत्रु का नाम, आन मेरे पग पड़े ना पड़े तो माता अंजनी का दूध हराम करे, गुरु की शक्ति मेरी भक्ति फुरो मंत्र ईश्वरोवाचा। ये मंत्र है। फुरो मंत्र ईश्वरोवाचा के बाद आपको अपना नाम बोलना है, ठीक है। दोबारा मंत्र बोल देता हूँ। ओम नमो कुड़ंत डफडल हुंग एकला मैं वीर हनुमंत का चेला, पकड़ पकड़ पछाड़ू मस्तक फोड़ू सवा मण की जंजीर जड़ाऊं। शत्रु का नाम बोलना है। आन मेरे पग पड़े ना पड़े तो माता अंजनी का दूध हराम करे, गुरु की शक्ति मेरी भक्ति फुरो मंत्र ईश्वरवाचा, अपना नाम बोलना है। ये प्रयोग है, ये मंत्र है। अब आप इस प्रयोग को करिए और फिर देखिए क्या चमत्कार होता है।